नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस Podcast में बात करेंगे कि हमास वर्सेस इजराइल 7 अक्टूबर को हमास ने छेड़ा, अब इजराइल छोड़ नहीं रहा, क्या बड़ा होने वाला है। तो आइए सुनते हैं आज के इस Podcast को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें ताकि आप रोज ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण Podcast सुन सकें। 7 अक्टूबर 2023 की वो तारीख जब दक्षिणी इजराइल में बसे लोगों की नींद सायरन, गोलियों और बम धमाकों की आवाज से खुली थी। गाजा से ऑपरेट करने वाले चरमपंथी संगठन हमास ने जमीन और पानी और हवा के रास्ते हमला किया। गाजा फिलिस्तीन के दो प्रांतों में से एक है और दूसरा प्रांत वेस्ट बैंक है। गाजा में हमास का और वेस्ट बैंक में फतेह का कंट्रोल है। हमले के दिन इजरायल में छुट्टी थी, शूकूत का त्यौहार था और इस कारण सिक्योरिटी टाइट नहीं थी। इसका फायदा आतंकियों ने उठाया। पहले हजारों की संख्या में रॉकेट दागे, फिर इजरायल के अंदर घुस गए। आर्मी चेक पॉइंट से गाड़ियां लूटी, निहत्थे लोगों की हत्या करते हुए कईयों को अपने साथ ले गए। शुरुआती कुछ घंटों में अफरा तफरी मच गई, फिर इजरायल ने जवाब देना शुरू किया। फाइटर जेट्स ने गाजा में हमास के ठिकानों पर बमबारी की और फिर जमीन के रास्ते हमला किया। नेतन्याहू ने आम लोगों को गाजा छोड़ने की बात कहते हुए कहा कि गाजा को रेगिस्तान में बदल दिया जाएगा। इसी चेतावनी के साथ एक साल गुजर चुका है। खौफनाक हमले में इजरायल के 1200 लोग मारे गए थे और 250 लोगों को हमास के आतंकी बंधक बनाकर ले गए थे। आज भी इजरायल के कई लोग हमास की कैद में हैं। यह जंग अब मध्य पूर्व तक फैल चुकी है। इजरायली सेना का जमीनी अभियान अब भी जारी है। इजरायल ने गाजा में बरसाए बम, 26 लोगों की गई जान। Hamas Israel की जंग को एक साल पूरा हो गया है, लेकिन आईडीएफ का ऑपरेशन अब भी जारी है। गाजा पट्टी में रविवार तड़के इजरायल हमले में 26 लोगों की जान चली गई। हवाई हमले में मस्जिद और स्कूल पर किए गए थे। इजरायली सेना ने कहा कि उसने हमास आतंकवादियों पर सटीक हमले किए जो सेंट्रल गाजा में दीर अल बलाह में इब्र रशूद स्कूल और शुहादा अल अक्सा मस्जिद में मौजूद कमांड और कंट्रोल सेंटर में काम कर रहे थे। हमास का कहना है कि इन दोनों जगह पर विस्थापित लोगों ने शरण ली थी। मिडिल ईस्ट में शुरू हुई ये जंग कब जाकर खत्म होगी? 7 अक्टूबर के दिन ही पिछले साल हमास ने इजरायल पर हमला किया था और उसके बाद इजरायल ने हमास पर अटैक शुरू किया, जो अब इजरायल के लिए 6 फ्रंट वॉर में तब्दील हो चुका है। एक साल में मिडिल ईस्ट में तनाव लगातार बढ़ रहा है। पिछले हफ्ते इजरायल पर iran की तरफ से हुए मिसाइल अटैक के बाद तो संकट और भी गहरा गया है। इजरायल ने अभी iran में जवाबी कार्रवाई नहीं की है, लेकिन लगातार इसकी चेतावनी इजरायल की तरफ से आ रही है। कब क्या हुआ? 7 अक्टूबर 2023 हमास का हमला। हमास ने इजरायल पर हमला किया, 1200 से अधिक नागरिकों की हत्या कर दी, 250 को बंधक बना लिया। इसके बाद इजरायल ने जवाबी हमले शुरू कर दिए। 13 अक्टूबर 2023 इजरायल का ग्राउंड ऑपरेशन। इजरायल ने नॉर्थ गाजा खाली करने को कहा और आईडीएफ के जवानों ने गाजा में ग्राउंड ऑपरेशन शुरू किया। 15 नवंबर 2023 अल शिफा में घुसा आईडीएफ। इजरायली सैनिक गाजा के सबसे बड़े अस्पताल अल शिफा में घुस गए, कई मारे गए। आईडीएफ का दावा था कि अस्पताल के नीचे हमास का अंडरग्राउंड हेडक्वार्टर चल रहा था। नवंबर 2023 सीज फायर। नवंबर 2023 सीज फायर। सीज फायर में 105 बंधकों और करीब 240 फिलिस्तीनी बंदियों को रिहा किया गया। 6 दिसंबर 2023 शिविर पर हमला। सीज फायर के बाद 6 दिसंबर को गाजा में शरणार्थियों शिविर पर इजराइल हमले में एक ही परिवार के 22 लोग मारे गए।
22 जनवरी 2024 आईडीएफ पर सबसे बड़ा हमला गाजा में एक ही हमले में आईडीएफ के 21 जवान मारे गए। यह युद्ध खत्म होने के बजाय अब मिडिल ईस्ट में फैल चुका है। जीतने तक लड़ते रहेंगे। इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने एक वीडियो मैसेज में कहा है कि मैं फ्रांस के राष्ट्रपति को संदेश देना चाहता हूँ। इजराइल सात मोर्चों पर अपना बचाव कर रहा है, जो कथित तौर पर आतंक की धुरी का विरोध करते हैं। वे इजराइल पर हथियार बैन करने की मांग करते हैं। इजराइल लड़ाई जीतने तक लड़ता रहेगा। इजराइल को क्या हुआ हासिल? एक साल बाद हम पाते हैं कि इजराइल जिन घोषित लक्ष्यों के साथ युद्ध में गया था, उनमें से एक भी लक्ष्य हासिल नहीं कर पाया है। हालांकि इजरायली डिफेंस फोर्स के पास अपनी पीठ थपथपाने के लिए कई चीजें हैं। इनमें हमास और लेबनानी मिलिशिया हिजबुल्लाह के नेतृत्व का खात्मा, लगातार हो रहे रॉकेट हमलों के बावजूद जान माल का नुकसान सीमित रखना, गाजा में हमास और दक्षिणी लेबनान में हिजबुल्लाह के कई ठिकानों को खत्म कर देना और इजराइल के विरुद्ध लड़ रहे ईरानी गठबंधन के लड़ाकों की क्षमता सीमित करना शामिल है। मगर इस दौरान गाजा और लेबनान में नागरिकों की बड़ी संख्या में मार डालने, अस्पतालों और स्कूलों को निशाना बनाने और निहत्थे नागरिकों पर हमला करने के आरोप भी इजरायली सुरक्षा बलों पर लगे हैं। इन आरोपों के बदले में आईडीएफ ने साफ कहा है कि युद्ध में ये सब होता है। आज क्या होने वाला है? हमास के इजराइल पर हमले की वर्षगांठ पर क्या हमास अटैक कर सकता है? क्या इजराइल तीन एच यानी हमास, हिजबुल्लाह और हूती मिलाकर एक साथ अटैक का प्लान कर रहे हैं? जिस तरह इजराइल छह फ्रंट पर एक साथ लड़ रहा है, उससे किसी भी तरफ के अटैक की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। इसके लिए इजराइल ने अपनी तैयारी भी पुख्ता की है। इजरायली डिफेंस फोर्सेस के मुताबिक गाजा पट्टी के पास अतिरिक्त सुरक्षा बल तैनात किया गया है। आईडीएफ के सदर्न कमांड ऑफेंसिव और डिफेंसिव ऑपरेशंस के लिए तैयार हैं। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।